वैसे तो अक्सर मैं बस या मेट्रो से सफ़र करता रहता हूँ, लेकिन आज जिस बस में मैं सफ़र कर रहा था उसमें पता चला चढ़ते ही एक अंकल का फ़ोन चोरी कर गया कोई। फिर इधर जो सभी को टिकट दे रहे थे वो कहते हैं अक्सर बस में ऐसा कोई ना कोई किसी ना किसी का फ़ोन चोरी कर लेता है, ध्यान से रखना चाहिए था फ़ोन आपको। इतना बोलकर उन्होंने अपना फ़ोन दिया इमरजेंसी कॉल करने के लिए उन्हें। और ये बातें कहीं हद तक सच भी है, क्योंकि ये चीज़ें मेरे साथ खुद 2016-17 के आसपास हो चुका है। जब मैं क्लास से वापस घर जा रहा था तो भीड़ वाली बस में मैं चढ़ गया। चढ़ते ही दो मिनट बाद पता लगता है मेरे फ़ोन मेरे पॉकेट में है ही नहीं। ढूंढा काफ़ी लेकिन मिला नहीं। जब एक बार फ़ोन चोरी हो जाता है तो वो चोरी ही हो जाता है, वो शायद ही दोबारा बाई चांस ही मिल पाता है। तो ये एक हार्श रियलिटी है, जब आप बस में ट्रैवल करेंगे तो सावधानी से करें, क्योंकि जब बाहर से कोई भी व्यक्ति नया आता है तो उसे ये बात पता नहीं होता। और जब फ़ोन गायब हो जाता है तो बहुत अफसोस होता है, क्योंकि आज के समय में फ़ोन फ़ोन नहीं, एक तरह से जिगर का टुकड़ा हो चुका है लोगों के लिए। मतलब सारी चीज़ें तो उसी में है ना।